तो हेलो दोस्तों, मैं चिराग वापस आपके सामने आ चुका हूँ एक बार क्या नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट ऑपरेशन के साथ। और ये वाला ऑपरेशन क्या है, डिवीजन वाला। मल्टीप्लिकेशन हो गया तो डिवीजन भी सेम बहुत ही इजी है, खाली क्या करना है जो डिवीजन में उसको हम मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट कर देंगे, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके हम अपना आंसर ला देंगे। कैसे सब आपको बताता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन के साथ आपको बताता हूँ क्या है फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है forty upon twelve divided by ten upon four. Ten upon four है, ठीक है। इसको हम सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, बट सिंप्लीफाई नहीं करते, टेन अपॉन फोर ही रहने देते हैं। अब इसको हम, हम, हम इसको कैसे लिखेंगे, forty upon twelve divided by ten upon four, ठीक है, ऐसे लिखेंगे। ये डिवीजन में लिखा, बट इसको जब हम ये फोर ऊपर चले जाएगा, फोर ऊपर चले जाएगा तो क्या हो जाएगा, forty upon twelve into four upon ten. Ten ऊपर है, ऊपर फोर इधर पे चले जाएगा और टेन क्या नीचे आ जाएगा, और इस पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा ये याद रखने का है, क्या याद रखने का है पता है क्या, डिवीजन के इसमें जब डिवीजन हम डिवीजन का ऑपरेशन करेंगे, टेन अपॉन फोर है, इसका उल्टा कर दो फोर अपॉन टेन हो जाएगा, और जो डिवीजन है उसका उल्टा कर दोगे तो क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इसको हम ऐसा लिख देते हैं, वापस आपको बताता हूँ, फोर्टी अपॉन ट्वेल्व इंटू क्या हो जाएगा, फोर अपॉन टेन। इसका उल्टा कर दो डायरेक्ट फोर अपॉन टेन, इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, आमने सामने जो है उसको मल्टीप्लाई कर दो और आपका आंसर आ जाएगा। क्या इसका आंसर आएगा, फोर्टी इंटू फोर कर दो, ट्वेल्व इंटू टेन कर दो, क्या हो जाएगा, four four sixteen, one sixty upon one twenty आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सिक्सटीन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। और करो फोर फोर सा सिक्सटीन, फोर थ्री सा ट्वेल्व, क्या आंसर आ जाएगा, four upon three, four upon three. वापस आपको बताता हूँ इसका हमने क्या किया, समझो फोर्टीन अपॉन ट्वेल्व है डिवाइड बाय टेन अपॉन फोर, ठीक है, टेन अपॉन फोर, फोर नीचे ऊपर जाएगा, डिवाइड का मल्टीप्लाई हो जाएगा, और टेन नीचे, टेन न्यूमरेटर में इधर पे, तो इधर पे क्या जाएगा, डिनोमिनेटर में आ जाएगा, और जो नीचे का ये हट जाएगा, और बचा क्या, forty upon twelve into four upon ten, ठीक है। इतना भी दिमाग में नहीं चल रहा है तो याद रखना, खाली जो डिवीजन में डिवीजन का मल्टीप्लाई हो जाएगा और जो नंबर है उसका उल्टा हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन वापस आपको बताता हूँ क्या करने का है इसमें, तो आपको थोड़ा और अच्छे समझेगा। एक दो क्वेश्चन समझ गया तो फिर आप दूसरा क्वेश्चन दो, मल्टीप्लिकेशन वाला तो एकदम ईजी है, डिवाइडेड बाय माइनस इलेवन अपॉन टेन। क्या बोला था, डिवाइड है, डिवाइड में वाला जो नंबर है दूसरा नंबर उसको क्या घुमा डालो, क्या हो जाएगा देखो माइनस टेन अपॉन इलेवन तो इसी रहेगा, डिवाइड का मल्टीप्लिकेशन कर दो और ये नंबर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दो, क्या हो जाएगा माइनस टेन अपॉन इलेवन, ठीक है, एकदम सिंपल है। अब इसको आमने सामने तो आ गया, अब देखो minus minus plus ten ten जा हंड्रेड अपॉन इलेवन इलेवन जार इलेवन टेन सर कितना होता है, हंड्रेड एंड टेन प्लस इलेवन कर दो वन ट्वेंटी वन, क्या हो जाएगा हंड्रेड अपॉन वन ट्वेंटी वन। आगे सिंप्लीफाई हो रहा है तो करो, नहीं हो रहा है तो मत करो, इसको ऐसे रखो, hundred upon one twenty one. Third question क्या है, अभी आपको इजी लगने लग गया रहेगा क्योंकि इसमें क्या सिर्फ मल्टीप्लाई करने का ना उल्टा करके डिवीजन वाले में भी, divide by minus three upon six, क्या बोल रहा था equals to minus seven upon eight, divide का क्या कर दो उल्टा मल्टीप्लाई कर दो और इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दो, क्या हो जाएगा minus six upon three, multiplication वाला बन गया, सामने सामने डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, सेवन सिक्स कितना होता है फोर्टी टू होता है, forty two minus minus plus eight three ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ठीक है। सिक्स के टेबल में दोनों जा रहा है, क्या हो जाएगा सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, आपका आंसर आएगा सेवन बाई फोर। एकदम सिंपल सा था। अभी आपको समझ में आ गया रहेगा डिवाइड डिवीजन में क्या करने का है, डिवाइड का मल्टीप्लाई कर दो, दूसरा नंबर उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दो, बात एक ही है, ठीक है। फोर्थ वन के पास चले जाते हैं। फोर्थ वन क्या है, फोर्थ वन देख के आप डर रहे रहोगे थोड़ा, भाई फोर के नीचे तो कुछ है ही नहीं, क्या होगा अब, क्या होगा अब, कुछ नहीं होगा। ये क्वेश्चन तो और सिंपल है, divided by minus four, minus four अकेला है, माइनस फोर के नीचे कुछ नहीं, मतलब क्या है, जिसका सारा कोई नहीं उसका सारा कौन है, एक है भाई, ठीक है। क्या हो जाएगा अब आगे बढ़ते, टू अपॉन थ्री मल्टीप्लाई कर दो, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दो, क्या हो जाएगा minus one upon four, minus one upon four हुआ, आमने सामने मल्टीप्लाई कर दो डायरेक्ट, क्या हो जाएगा माइनस टू, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्या हो जाएगा माइनस वन बाई सिक्स, इधर माइनस कैसे है plus minus minus, minus one by six, ठीक है। फोर्थ वाला भी हो गया। फिफ्थ वन की तरफ बढ़ जाते हैं। फिफ्थ वन क्या है देखो, two one by five divided by five three upon six, same है, खाली इसको कर दो, ये क्या हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस वन अपॉन फाइव, क्या हो जाएगा इधर पे डिवाइड बाय इसका क्या हो जाएगा सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी प्लस थ्री अपॉन सिक्स, ठीक है। लिख दो इधर पे क्या ten plus one upon five divided by five six ज़ा थर्टी, ठीक है, थर्टी प्लस थ्री बाई सिक्स, क्या हो जाएगा eleven by five divided by thirty three by six, thirty three by six उसका उल्टा कर दो, eleven by five into multiplicative inverse six upon thirty three which is equal to sixty six upon thirty three into five, five three ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड वन सिक्सटीन, क्या हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव।
Sixty six upon one sixty five, ठीक है। अगर सिंप्लीफाई होता है, सिंप्लीफाई हो रहा है तो सिंप्लीफाई भी कर दो। Six plus six twelve, six plus six twelve, three से जा, थ्री से चले जा सकता है, क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा ऊपर। और वन सिक्सटी फाइव को अगर थ्री से डिवाइड करते हैं तो क्या आंसर आता है देखते हैं। वन सिक्सटी फाइव को थ्री से करने का है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन थ्री फाइव ज़ा क्या बचा फिफ्टी फाइव बचा, फिफ्टी फाइव अभी दोनों इलेवन से जाएगा, टू अपॉन फाइव, आंसर क्या है टू अपॉन फाइव। ये आंसर भी राइट है, बट इसका सिंप्लीफाई करके हमने क्या किया, ये वाला आंसर निकाला टू बाई फाइव, ठीक है। एकदम सिंपल सा था, सेम था, खाली उसको नंबर में किया, डिवाइड था उसको उल्टा करके मल्टीप्लाई किया, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकाल दिया, बहुत ही सिंपल सा था, ठीक है। सिक्स्थ वाले पे आते हैं आप, सिक्स्थ वन, सिक्स वन तो बहुत ही ईजी है भाई, सेम। अभी आपको आपका स्पीड भी बढ़िया रहेगा कैलकुलेट, कैलकुलेशन करने का। क्या है इसमें डिवाइड है, पता है डिवाइड का, इसमें क्या मल्टीप्लाई कर दो, इसका क्या multiplicative inverse minus five by thirteen as it is, divide का हो गया उल्टा मल्टीप्लाई और इसका multiplicative inverse twenty six upon seven बन गया मल्टीप्लिकेशन वाला सम। डायरेक्ट मल्टीप्लाई करो आमने सामने, ट्वेंटी सिक्स इंटू फाइव करो, फाइव सिक्स थर्टी, जीरो थ्री फाइव टू ज़ा ten, nine plus three one thirty, one thirty upon plus minus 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 one thirty, thirteen seven ज़ा नहीं आता है, कोई टेंशन नहीं, इधर आपको करके बताता हूँ। थर्टीन सेवन ज़ा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, वन टू सेवन वन ज़ा सेवन एंड वन नाइन नाइन्टी वन, ठीक है। अब देखो सिंप्लीफाई हो रहा है तो सिंप्लीफाई आंसर आएगा, अगर सिंप्लीफिकेशन नहीं हो रहा है तो नहीं आएगा। सिंप्लीफिकेशन होगा कैसे होगा, देखो थर्टीन सेवन ज़ा हमने अभी किया, थर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी वन होता है तो मतलब, और थर्टीन टेन ज़ा वन थर्टी, तो क्या हो जाएगा minus ten upon thirteen seven ज़ा ninety one, minus ten upon seven, ठीक है। एकदम सिंपल सा सिक्स वन भी हो गया। अब सेवेंथ वाले की तरफ हम बढ़ जाते हैं। सेवेंथ वाला क्या है, सेवेंथ वन डिवाइडेड बाय क्या माइनस एट, जिसका सारा कोई नहीं उसका सारा एक है, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दो, nine upon eleven into minus one upon eight हो जाएगा, बरोबर नाइन इंटू माइनस वन हो जाएगा, इलेवन इंटू एट हो जाएगा, क्या हो जाएगा माइनस नाइन हो जाएगा, और नीचे क्या हो जाएगा एटी एट हो जाएगा। अगर सिंप्लीफिकेशन हो रहा है तो सिंप्लीफिकेशन कर दो, नहीं हो रहा है तो इसको एज it is रखो। सिंप्लीफिकेशन हो रहा रहेगा तो प्लीज कमेंट डाउन, ठीक है। ये हो गया एट, सेवेंथ वन भी हो गया, बचा क्या एट्थ वन। चलो भाई एट्थ वन भी कर लेते हैं। एट्थ वन क्या है, five divided by two upon five, ठीक है।
Which is equals to five. इसका सारा ढूंढने का की ज़रूरत है क्या? नहीं, अगर नहीं है तो चलो लिख देते हैं इधर वन, ठीक है। नीचे कुछ नहीं तो नीचे क्या है, वन है, इसका क्या हो जाएगा, डिवाइड का मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो क्या हो जाएगा फाइव बाई टू। सेम क्या हो जाएगा five into five upon one into two, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव बाई टू। एकदम सिंपल सा था। डिवीजन वाला भी क्या करने का था, बस जो सेकेंड नंबर रहेगा उसका क्या करने का, सेकेंड नंबर का क्या करने का था, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स करना था और इसका डिवीजन का मल्टीप्लाई हो जाएगा और अपना आंसर निकल जाएगा। बहुत ही सिंपल सा था, सेम मल्टीप्लिकेशन जैसा डिवीजन भी था, खाली ये याद याद रखने का है, क्या याद रखने का है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स करने का सेकंड नंबर का और डिवीजन का मल्टीप्लाई हो जाएगा, आपका आंसर आपके सामने। होप करता हूँ आपको अच्छा लगा तो अच्छा लगा तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और अपना प्यार Giri Tutorials के साथ बने रखना। Thank you, thank you so much.